नमस्कार, आप देख रहे हैं Des Ki Baat, मैं हूं नगमा। आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस की घोषणा के बाद ये ऐलान कर दिया है कि वो बेंगलुरु में हो रही विपक्ष की बैठक में शामिल होने वाली है। आम आदमी पार्टी की पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की बैठक में ये तय किया गया और राघव चड्ढा ने कहा कि वो कांग्रेस की घोषणा का स्वागत करते हैं। इससे पहले कांग्रेस महासचिव वेणुगोपाल ने दो टूक कहा कि केंद्र के अध्यादेश का कांग्रेस समर्थन नहीं करेगी। आपको बता दें कि कल बेंगलुरु में विपक्ष की बड़ी बैठक हो रही है। इस बैठक में 24 विपक्षी दल शामिल होंगे। इससे पहले पटना में हुई विपक्ष की बैठक में 15 दल शामिल हुए थे। बैठक में सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, शरद पवार, नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव समेत तमाम बड़े विपक्षी नेता शामिल होंगे। बैठक में लोकसभा चुनाव में बीजेपी से मुकाबले की रणनीति पर चर्चा होगी।
तृणमूल कांग्रेस से लेकर RJD तक, JDU से लेकर डीएमके तक, बीआरएस से लेकर एनसीपी तक, समाजवादी पार्टी से लेकर उद्धव ठाकरे की शिवसेना तक, सीपीआई, सीपीएम, झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये तमाम बड़ी पार्टियों ने अरविंद केजरीवाल जी के आह्वान पे इस राष्ट्र विरोधी दिल्ली अध्यादेश के विरोध में अपनी आवाज बुलंद करी और संसद के भीतर इस कानून को हराने के लिए अपने योगदान की बात रखी। इसी श्रृंखला में आज कांग्रेस पार्टी ने भी अपनी पोजीशन क्लियर करते हुए इस दिल्ली के अध्यादेश के खिलाफ अपना स्टैंड क्लियर किया है और विरोध दर्ज कराया है। हम कांग्रेस पार्टी की इस अनाउंसमेंट का स्वागत करते हैं, welcome करते हैं। इसी के साथ-साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि 17-18 जुलाई को होने जा रही लाइक माइंडेड पार्टीज की बेंगलोर में जो बैठक है, उसमें आम आदमी पार्टी आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी की अध्यक्षता में हिस्सा लेगी और इस बैठक में अपनी बात रखेगी।
हमारा मत हमेशा स्पष्ट था, संघीय ढांचे पर कभी भी कहीं भी कोई हमला हो, वो तमिलनाडु में हो, वो बंगाल में हो या वो दिल्ली में हो, हम उसके खिलाफ हैं। और जब से ये सरकार आई है, पिछले नौ साल से संघीय ढांचे पर लगातार हमले बोले जा रहे हैं। ये संघ की विचारधारा ही ऐसी है कि संघीय ढांचे को ये लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते। राज्यों के अपने अधिकार क्षेत्र होते हैं, उन अधिकारों, अधिकार क्षेत्रों पर लगातार हमला मोदी सरकार करती आई है। तो उसी कल, कल भी हमारी बैठक हुई, उसी सिलसिले में दिल्ली का जो अध्यादेश केंद्र सरकार लाई है, हम उस अध्यादेश के विरोध में हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सदैव संघीय ढांचे की रक्षा करती आई है।
और इस समय हमारे साथ जुड़ रहे हैं बेंगलुरु से मनोरंजन भारती, मैनेजिंग एडिटर, और इस विपक्षी एकता की जो बैठक हो रही है वहां पे मनोरंजन इस पर नजर रखे हुए हैं। साथ ही शरद शर्मा यहाँ हैं जो हमारे सहयोगी इधर आम आदमी पार्टी की गतिविधियों को ट्रैक कर रहे हैं। मनोरंजन, पहले आपसे विपक्षी एकता की पूरी तैयारी है और जो एक खलल डाल रही थी इसमें आम आदमी पार्टी, वो भी अब दूर हो गया, कांग्रेस तैयार हो गई है अध्यादेश का, का विरोध करने के लिए। तो ये भी सवाल उठ रहा है कि आखिरी मोमेंट पे ये जो फैसला हुआ उससे कांग्रेस को क्या हासिल होता है?
देखिए, निश्चित रूप से कांग्रेस ने राहत की सांस ली होगी। कांग्रेस नहीं चाहती होगी कि कोई भी ऐन मौके पर ये मना कर दे कि हम इस मीटिंग में नहीं आएंगे। नगमा, मैं बता दूं, मैं वहीं पे हूं जहां पर कल से ये मीटिंग शुरू होने वाली है और यहां पर जो है कल सुबह से नेताओं का आने का सिलसिला शुरू होगा। कल छः बजे से लेकर आठ बजे तक एक मीटिंग है यहाँ पर। उसके बाद एक डिनर जो है वो सोनिया गांधी देंगी सभी विपक्ष के नेताओं को। अब जो है सबसे बड़ी बात यह है कि सोनिया गांधी की एंट्री हो चुकी है। बिहार में आपको मालूम होगा पटना के मीटिंग में वो नहीं थी। सोनिया गांधी के एंट्री होने से कई इसके मतलब निकाले जा रहे हैं। इसका एक मतलब निकाला जा रहा है कि क्या सोनिया गांधी के आने से कांग्रेस की दावेदारी और मजबूत होगी जो विपक्ष के इस मोर्चे को लीड करने के लिए, क्योंकि पहले भी यूपीए था और सोनिया गांधी ने सफलतापूर्वक जो है यूपीए दो टर्म चलाया था। सोनिया गांधी के आने का ये भी मतलब है कि उनके जो संबंध है विपक्षी नेताओं से वो एक अलग दूसरे लेवल पे हैं। कई नेता जो राहुल गांधी को लेकर के शायद उतने कंफर्टेबल नहीं होंगे, वो सोनिया के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करेंगे। और जो बातें हमें बताई गई कि इस बैठक में कई चीज़ें तय होगी, दो तीन वर्किंग ग्रुप बनाए जाएंगे। एक वर्किंग ग्रुप होगा जो ये तय करेगा कि किस ढंग से अलायंस किया जाए, यदि बंगाल में अलायंस होना है तो कैसे होगा, क्योंकि वहाँ पर स्थानीय लेवल पर कांग्रेस जो है वो उनके खिलाफ चुनाव लड़ती है। यदि इन सारे नेताओं की जो चौबीस दल के नेता उनकी मीटिंग यदि बुलाई जाए तो रैली कैसे ऑर्गेनाइज की जाएगी, इस, इस, इस पे चर्चा की जाएगी। फिर ये किया जाएगा, एक, एक वर्किंग ग्रुप होगा जो ये तय करेगा कि किन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाए, वो कॉमन मुद्दा क्या-क्या हो सकता है। तो इन सब चीज़ों को लेकर के जो कल की जो सोनिया गांधी की डिनर मीटिंग है वो सबसे महत्वपूर्ण हो गई है।
जी, तो पूरी तैयारी यहाँ पर है और सोनिया गांधी के वहाँ आने से खास करके इसका काफ़ी महत्व और कई मायने, जैसा मनोरंजन बता रहे हैं कि विपक्षी एकता की जो मुहिम है उसमें सोनिया गांधी बहुत अहम रोल निभा सकती हैं, उनका नेतृत्व हो सकता है। शरद, आपके पास आना चाहूंगी कि आम आदमी पार्टी ने जो लगातार एक शर्त रखी हुई थी कि वो शामिल नहीं होगी इस विपक्षी एकता की मीटिंग में अगर कांग्रेस समर्थन नहीं करती अध्यादेश का, अब फैसला हो गया कांग्रेस की तरफ से, आम आदमी पार्टी ने इसका स्वागत किया और इसमें वो जा रहे हैं, पर क्या उस खेमे से आप सुन रहे हो?
देखिए, कहीं ना कहीं एक तरह का ईगो क्लैश भी हो रहा था दोनों पार्टियों में। संबंध तो दोनों में खराब हैं ही, लेकिन ईगो क्लैश इस बात को भी लेकर हो रहा था कि आम आदमी पार्टी नेताओं का कहना था कि बहुत से नेताओं ने पटना की मीटिंग में यहां तक कहा कि राहुल गांधी और Arvind Kejriwal one on one बैठ लीजिए, आप बात कर लीजिए, चाय पर बैठ लीजिए, चर्चा कर लीजिए, अपने मतभेद जो हैं आप बेहतर तरीके से आपस में सुलझा सकते हैं। लेकिन राहुल गांधी इसके लिए तैयार नहीं हुए और यहां तक उन्होंने कह दिया कि आप इतनी जल्दबाजी में लग रहे हैं कि आपका मकसद इसमें क्या है। तो इसको लेकर आम आदमी पार्टी ज्यादा नाराज नजर आई कि केवल एक बात कह रहे हैं कि आप इसका विरोध कर दीजिए, आप विरोध भी नहीं कर रहे हैं। तो उन्होंने भी इसको अपनी जिद बना लिया कि अगर कांग्रेस इसका विरोध नहीं करेगी तो अगली बैठक में हम शामिल नहीं होंगे। अब कांग्रेस के ऊपर बात इसलिए भी आई इस वाली मीटिंग में कि पहली वाली मीटिंग जो थी वो उसके ऑर्गेनाइजर या उसके मेजबान नीतीश कुमार थे, लेकिन अब जो मीटिंग हो रही है बेंगलुरु में इसकी ऑर्गेनाइजर या इसके मेजबान खुद कांग्रेस है। तो कांग्रेस को भी यह दिखाना है कि कैसे वो सभी दलों को साथ लेकर चल सकती है और बीजेपी को टक्कर दे सकती है। तो ऐसे में अगर आम आदमी पार्टी या कोई भी पार्टी जिसको वो इनवाइट कर रही है, अगर वो उससे छिटकेगी, नहीं जाएगी, तो इससे परसेप्शन खराब होता है कि क्या कांग्रेस सबको साथ लेकर नहीं चल सकती। और दूसरा ये कि अगर आम आदमी पार्टी साथ में आएगी तो ये बात भी है कि कांग्रेस जो है ये दिखाई देगी कांग्रेस लीड कर रही है। तो जहां सुबह ये खबर आई कि आम आदमी पार्टी की टॉप लीडरशिप नाराज है, तो कांग्रेस ने एक कदम आगे बढ़कर और जो है क्लैरिफाई करके बयान दिया कि वो इस अध्यादेश का विरोध करेंगे। तो फिर आम आदमी पार्टी के पास भी इसके बाद अब कोई रास्ता नहीं था, सिर्फ बजाय इसके कि वो इस बयान का स्वागत करें और बेंगलुरु की मीटिंग के लिए हां भर दें। तो आखिर में फिर यही हुआ कि कांग्रेस ने अगर एक कदम आगे बढ़ाया तो आम आदमी पार्टी ने भी अपनी जो नाराजगी थी या अपनी जो बातें थी वो या अपनी ईगो थी वो जो है दोनों ही तरफ से नीचे या कम की गई।
जी। हम्म हम्म।
तो अब जो है बात बन गई है दोनों में। फिलहाल अब बैठक में अरविंद केजरीवाल कल शामिल होंगे।
बिल्कुल। जी। तो कल शामिल हो गए अरविंद केजरीवाल बैठक में। दोनों के बीच में जो टकराव था वो कुछ खत्म हुआ है, बात बन गई है। और धन्यवाद आपका शरद। और विपक्षी एकता की बैठक बैंगलोर में हो रही है, जहां पर तमाम विपक्षी नेता और 24 विपक्षी पार्टियां यहां पर एकजुट हो रही हैं और सोनिया गांधी का वहां मौजूद होना काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इधर बीजेपी भी एनडीए की बैठक के जरिए अपनी ताकत दिखाने जा रही है। 18 जुलाई को दिल्ली के अशोक होटल में एनडीए की बैठक होगी। इसमें प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह के साथ एनडीए के सभी दलों के नेता शामिल होंगे। संसद के मानसून सत्र से ठीक पहले होने जा रही इस बैठक का मकसद ये दिखाना है कि प्रधानमंत्री के समर्थन में भी कई दल बीजेपी के साथ खड़े हैं। अगर संख्या बल की बात करें तो एनडीए विपक्ष पर भारी पड़ेगा। विपक्ष की बेंगलुरु बैठक में 24 दल शामिल हो रहे हैं। एनडीए की बैठक में करीब 30 दल जुट रहे हैं। इस पर और जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अखिलेश।
जहाँ एक और विपक्ष की बैठक हो रही है बेंगलुरु में, वहीं एनडीए भी अपनी ताकत दिखाने जा रही है। 18 तारीख की शाम को 5 बजे अशोका होटल में यह बैठक होगी। अभी फिलहाल एनडीए में 24 दल हैं, लेकिन एनडीए अपने कुनबे का विस्तार भी कर रहा है। नए दल इसमें जोड़े जा रहे हैं। आज सुबह ही ओम प्रकाश राजभर उन्होंने घोषणा की है कि वो एनडीए में शामिल हो रहे हैं। अजीत पवार का गुट जो है वो बीजेपी में साथ में आ चुका है। इसी के साथ जीतन राम मांझी हो, चिराग पासवान हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, ये विक्रम, ये मुकेश सहनी हो, वीआईपी पार्टी के सारे ऐसे दल हैं जो बीजेपी के साथ कभी रहे थे, अब वो फिर से बीजेपी के साथ आ रहे हैं। तो इस तरह से एनडीए के अभी 24 दल थे, लेकिन माना जा रहा है कि 18 तारीख की बैठक तक 40 30 दल जो है वो हो जाएंगे। तो इस तरह से एनडीए ये दिखाएगा कि 2024 के लिए जहां 24 विपक्षी पार्टियां एकजुट हो रही हैं पीएम मोदी के खिलाफ, वहीं 30 पार्टियां ऐसी हैं जो पीएम मोदी के साथ उनके नाम पर उनका समर्थन करने के लिए इकट्ठा हो रही हैं। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह कि जो आप बात कर रहे थे कि एनडीए कहीं कोई नाम नहीं लेता था, ऐसा नहीं है। देखिए, राष्ट्रपति चुनाव हो, उपराष्ट्रपति चुनाव हो, या हाल ही में आपने देखा हो कि जब नए संसद भवन का उद्घाटन हुआ, उस समय जब विपक्षी पार्टियों ने बहिष्कार किया, तब भी एनडीए ने एकजुट होकर उनके खिलाफ बयान दिया था। तो ऐसे कई मौके हैं जब एनडीए आता है, साथ में इकट्ठा होता है, कई महत्वपूर्ण बिलों पर भी एनडीए जो है वो लोकसभा में, राज्यसभा में साथ देता है। तो एनडीए का अस्तित्व है, बल्कि ये भी कहें कि एनडीए के 25 साल पूरे हो चुके हैं। तो इसी मौके पर पीएम मोदी ने यह कहा भी था कि जो नए साथी उनका उन्हें जोड़ा जाना चाहिए, एनडीए का विस्तार होना चाहिए, और उसी को ध्यान में रखते हुए ये 18 तारीख की बैठक बुलाई गई है। लेकिन इसके पीछे मैसेजिंग बिल्कुल क्लियर है कि जहां एक तरफ 24 दल खिलाफ है, वहीं 30 दल जो है वो साथ है। लेकिन यहाँ पर यह भी स्पष्ट करना जरूरी है कि इनमें कई ऐसे दल भी है जो बहुत छोटे-छोटे दल हैं और जिनकी संसद में फिलहाल ताकत नहीं है, लेकिन फिर भी बीजेपी ये कहती है कि छोटे-छोटे दल चाहे हो, लेकिन राज्यों में उनकी भूमिका है, क्योंकि 2014 के चुनाव में ये देखा गया है कि जब बीजेपी ने ओबीसी के नाम पर और अन्य जातियों के नाम पर जो इंद्रधनुषी गठबंधन बनाया था, उसका फायदा पार्टी को मिला।
तो इस समय एक ब्रेक ले रहे हैं। उधर विपक्षी एकता की बैठक हो रही है, इधर एनडीए अपनी ताकत दिखा रही है, वहां 24 दल हैं, यहाँ पर 30 हैं, तो काफी एकजुटता की कोशिश हो रही है। एक ब्रेक लेते हैं इस समय और लौटेंगे और खबरें देखेंगे दिल्ली के बाढ़ की भी। 2024 लोकसभा चुनाव के लिए एक तरफ विपक्ष अपने आप को एकजुट कर रहा है, तो दूसरी तरफ एनडीए भी अपना कुनबा बढ़ा रहा है। इसी कड़ी में यूपी में सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी फिर से एनडीए में शामिल हो गई है। पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने अमित शाह से मुलाकात के बाद ये फैसला लिया है।
हैं। उस लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए जो काम भारतीय जनता पार्टी माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री
हमारे साथ ओपी राजभर साहब हैं। ओपी राजभर साहब से लगातार हम लोग बातचीत करते रहे हैं, चुनाव के दौरान भी, चुनाव से पहले भी और चुनाव से बाद में भी। बहुत दिलचस्प शख्सियत है इनकी, हर बात का ये पूरी तरीके से सही से जवाब देते हैं, बुरा नहीं मानते हैं। राजभर जी, एनडीए जाने का फैसला क्यों लिया?
देखिए, देश और प्रदेश गठबंधन से जूझ रहा है। उस स्थिति में हमने देखा कि जो गठबंधन बन रहा था विपक्ष का, उसमें कोई दम नहीं यूपी के लिए। तो ऐसी स्थिति में जो गठबंधन बनाने वाले लोग, न मायावती जी से बात कोई कर रहा था, ना हमसे बात कोई कर रहा था, तो यहाँ कोई मतलब नहीं रहा।
हम्म हम्म
तो ऐसी स्थिति में परसों माननीय गृह मंत्री जी का फोन आया कि आप कहाँ हो, हमके दिल्ली लखनऊ हैं, तो कहाँ दिल्ली आ जाओ।
हम्म
तो हमने कहा ठीक है आते हैं।
हम्म
मैं चला गया, गए, बातचीत हुई। तो बातचीत से उन्होंने कहा कि आप एनडीए में आइए, आपका स्वागत है।
हम्म हम्म हम्म
तो हमने कहा कि ठीक है, चलिए हम लोग मिल के चुनाव लड़ा जाए।
हम्म। मिलके चुनाव लड़ा जाए। राजभर साहब क्या वादा किया है, लोकसभा लड़ेंगे आप? वैसे आप विधायक हैं तो लोकसभा की कोई टिकट मांग रहे हैं आपकी, कोई सीट प्रॉमिस की गई है? अब गठबंधन तो हो रहा है, लेकिन गठबंधन के भी कुछ धर्म होते हैं, कुछ आ, आ, कहा जाए नाप जो कुछ मोल भाव भी होता है।
नहीं नहीं,
कहाँ से टिकट लड़ेंगे? लोकसभा लड़ेगी पार्टी आपकी, तो कौन सी सीट मिल रही है आपको?
<laughs> हाँ, कि पार्टी लोकसभा का चुनाव भी लड़ेगी, सरकार में भी शामिल होंगे। ये सारी बातें 18 तारीख को एनडीए की बैठक है, उस बैठक में माननीय प्रधानमंत्री जी रहेंगे। कुछ बिंदुओं पर 18 को या 19 को बात हो जाएगी, कुछ बिंदुओं पर आगे फिर बैठक करके बात हो जाएगी।
मतलब मंत्री तो बन रहे हैं ना राजभर जी, आपकी जनता जो आपके वोटर्स हैं सुनने वाले, उनको तो बताइए राजभर जी, ओपी राजभर जी मंत्री बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं? मंत्रालय कौन सा मिल रहा है वो तो बाद में देख लेंगे, लेकिन यूपी सरकार में मंत्री तो बन रहे हैं ना, वो तो तय हो गया लगभग।
18 तारीख को तय हो जाएगा, बता देंगे आपको, आपके माध्यम से जनता को भी जानकारी हो जाएगी।
चलिए राजभर जी, आपसे हमेशा की तरह बात करके बड़ा मजा आया और आप हर सवाल का जवाब देते हैं और ऐसे ही जवाब देते रहिए। और आपकी अब तो फैसला जनता को करना है कि आपके इस अलायंस को जनता स्वीकार करती है या नहीं करती है। हमसे बात करने के लिए राजभर जी बहुत बहुत शुक्रिया।
महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम अजीत पवार आज अपने चाचा शरद पवार से मिले और ये मुलाकात यशवंतराव चव्हाण सेंटर में हुई। इस दौरान अजीत पवार गुट के सारे मंत्री भी साथ में थे, शरद पवार समर्थक नेता भी थे। इस मुलाकात के वक्त मौजूद रहे सब। और कल से महाराष्ट्र विधानसभा का मानसून सत्र भी शुरू हो रहा है।
ऐसे में इस मुलाकात को लेकर कई तरह की सियासी अटकलें शुरू हो गई हैं। हालांकि अजीत पवार गुट की तरफ से प्रफुल्ल पटेल ने मीडिया को बताया है कि इस मुलाकात की कोई भी सियासी मतलब नहीं निकालना चाहिए। हम लोग शरद पवार से आशीर्वाद लेने आए थे, हमने शरद पवार से ये आग्रह किया है कि वो पार्टी को एक रखें।
आज यहाँ पर आदरणीय शरद पवार साहब मौजूद हैं, ऐसा हमको मालूमात मिली, तो हम श्री अजीत पवार साहब के बंगले पर बैठे थे। तो जैसे ही हमें समझा कि यहाँ पर साहब बैठे हैं, तो हम सब लोग यहाँ पर बिना पवार साहब को सूचित किए हुए यहाँ पहुँचे। आदरणीय शरद पवार साहब के हम सब लोगों ने प्रणाम करते हुए आशीर्वाद उनसे मांगे और उनसे विनती भी की कि उन्होंने हम सब लोगों की जो एक इच्छा है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एक साथ रहे और मजबूती से आगे काम करे, इसके लिए हमने विनती की और साहब को ये भी कहा कि आप इस दिशा में अवश्य विचार करें। आदरणीय पवार साहब ने किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं दी।
विधानमंडल के मानसून सत्र की पूर्व संध्या पर सत्ताधारी दल की तरफ से एक चाय पार्टी का आयोजन किया गया है। इस चाय पार्टी में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उप मुख्यमंत्री अजीत पवार शामिल हुए और चाय का लुत्फ उठाया, जबकि विपक्ष ने इस चाय पार्टी का बहिष्कार किया। दिल्ली में यमुना नदी के जलस्तर में कुछ गिरावट तो आई है, लेकिन अभी भी कई इलाकों में हालत खराब है। और दूसरी बात ये भी है कि बारिश अभी भी हो रही है पहाड़ों में भी। यमुना का जलस्तर अब 205.88 मीटर है, जो कुछ दिन पहले के अपने सबसे ऊंचे स्तर से करीब ढाई मीटर नीचे है, लेकिन अभी भी नदी खतरे के निशान से ऊपर ही बह रही है। यमुना में खतरे का स्तर 205.33 मीटर है। आखिर दिल्ली में क्यों भरा हुआ पानी निकल नहीं पा रहा है, ये जानने के लिए मुकेश सिंह सेंगर ने एक टाउन प्लानर से बात की है।
दिल्ली में यमुना में क्यों इतनी बाढ़ आई है और क्यों बाढ़ का पानी शहर में दाखिल हो रहा है, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं टाउन प्लानर ए के जैन साहब। सर, ये यमुना में जो बाढ़ आ रही है, इसके पीछे कारण क्या लग रहा है और ये पानी जो शहर में दाखिल हो रहा है, घुस रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं?
पिछले हजार साल में दिल्ली कई बार बनी, कई बार बिगड़ी।
हम्म, जी जी।
और दिल्ली पुलिस अगर देखें तो कई बार दिल्ली बनी, मतलब सातवीं दिल्ली कहते हैं, लटियंस दिल्ली को, शाहजहानाबाद भी बना।
हम्म,
तो एक रिवर है, रिवर यमुना, और दूसरी तरफ है रिज, जो कि अरावली पहाड़ों की के, का हिस्सा है। तो हमेशा ये दिल्ली बनी रिज के बीच में और रिवर यमुना के बीच में। जब ब्रिटिशर्स आए यहाँ पर 1911 में, उन्होंने डिसाइड किया कि कैपिटल दिल्ली में बनेगी कलकत्ता के बजाय, तो उन्होंने एक साइट चूज़ की कोरोनेशन पिलर पे, जहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी आजकल पुराना सेक्रेटेरिएट है। जब आर्किटेक्ट और इंजीनियर्स आए, आर्किटेक्ट एडविन लटियंस बड़ा फेमस आर्किटेक्ट था, उसने कहा कि ये साइट सूटेबल नहीं है। और सूटेबल क्यों नहीं है, दो रीज़न उन्होंने दिए, एक तो फ्लड प्रोन है, फ्लड आते रहेंगे, बाढ़ आती रहेगी, और दूसरा मलेरिया होगा। तो उस जब किंग जॉर्ज फाइव उसका फाउंडेशन स्टोन रख चुके थे, वाइस राय को उनकी बात मान के रिकमेंडेशन भेजनी पड़ी ब्रिटिश गवर्नमेंट को, किंग जॉर्ज फाइव तक गई कि साहब साइट हम रायसीना पे ले जाना चाहते हैं, जो कि ऊंची है, फ्लड नहीं आएगी ये सब, तब जाके रायसीना बना। 62 में मास्टर प्लान बना दिल्ली का पहली बार, और मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में पहला मास्टर प्लान था जो कि एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव साइंटिफिक मास्टर प्लान बनाया। वहाँ पे गड़बड़ हो गई। उसमें गड़बड़ ये हुई कि दिल्ली में यमुना बहती है 48 किलोमीटर, यहाँ पर साढ़े तीन सौ kilometre western Yamuna canal, eastern Yamuna canal और मेजर ड्रेन्स हैं, अट्ठाईस मेजर ड्रेन्स हैं, वो बहती हैं जो कि ड्रेनेज को इसको सर्व करती हैं। उसके अलावा दो हज़ार इक्कीस सौ किलोमीटर लंबी छोटी माइनर ड्रेन्स हैं। अब जब मास्टर प्लान बना तो उन्होंने यमुना को सोचा ये तो या तो खाली ज़मीन है या बैकयार्ड है दिल्ली का, तो जो कनेक्टिविटी थी लोगों की, शाहजहानाबाद से रोज़ जाते थे, फेस्टिवल होते थे, सेलिब्रेशन होते थे, वो उसको कट ऑफ कर दिया। वहाँ पे एक रिंग रोड बना दी गई, रिंग रोड फास्ट ट्रैफिक के लिए, और रिंग रोड भी जो बनी करीब 20 फुट ज़मीन भर के, वहाँ पे मोट होती थी, ज़मीन भर के रिवर बेड में रिंग रोड बनी।
दूसरी बात यह कि जो पानी आ गया है शहर में, अब देख रहा जा, जा रहा है कि बारिश कई दिन से नहीं हो रही है बहुत ज़्यादा या कम हो रही है बारिश, उसके बाद ही पानी भरा हुआ है, वो पानी निकल नहीं पा रहा है, उसका कर, क्या कारण मानते हैं?
उसका कारण ये कि स्टैगनेंट वाटर है, जो 28 ड्रेन्स गिर रही हैं यमुना में, जैसे कि ड्रेन नंबर 12 है सेन नर्सिंग होम नाला, वो बैकफ्लो हो गई है, क्योंकि वहाँ पे जब रिवर का लेवल 208 मीटर पहुँच गया और उसका लेवल, ड्रेन का लेवल 203 204 मीटर है, तो वो बैकफ्लो होके पानी वहाँ पे आ गया और वो एक्यूमुलेट हो गया। फिर जितने ये बैराज के गेट्स हैं वो बंद थे, तो वो पानी का फ्लो बैक फ्लो नहीं हो पा रहा है। तीसरी बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जितनी भी हम छोटी ड्रेन्स हैं, बड़ी ड्रेन्स हैं, उसका एक इंटीग्रेटेड प्लान बनाएं और उसकी टाइम टू टाइम।
सफाई करते रहें, डीसिल्टिंग करते रहें, क्योंकि आजकल मलबा कितना इसमें भरा पड़ा है, जो इसकी कैपेसिटी होनी चाहिए मेरे हिसाब से 40 परसेंट से ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है ड्रेन्स की।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सारा नेटवर्क हमें देख के उस पर काम करना होगा।
हम्म।
और ये जो टेम्प्रेरी सॉल्यूशन होते हैं ना, पंप लगा दिए, मोटर लगा दी, ये कई बार लगाए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मिंटो ब्रिज में आपने देखा, अभी प्रगति मैदान के अंडरपास में देखा, और जगह जगह ये सब एक टेम्प्रेरी होते हैं, एक दिन, दो दिन, पाँच दिन के लिए, पर ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है।
हम्म। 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 जी बिल्कुल, थैंक यू जैन साहब। तो जैन साहब के मुताबिक बहुत सारे उपाय करने होंगे, बहुत सारी गलतियां पहले हो चुकी हैं, लेकिन अगर अब इस बाढ़ से बचना है, बाढ़ के पानी से बचना है, तो सरकार को इसके लिए कई ठोस कदम उठाने होंगे। नई दिल्ली से कैमरामैन मोहम्मद मुरसलीन के साथ मैं मुकेश सिंह सेंगर, NDTV India.
उत्तर पूर्वी दिल्ली में खास करके ऐसे ज़्यादातर इलाके हैं जहां पर ये बाढ़ का पानी आ रहा है। निचले इलाकों में पानी भरा हुआ है। दिल्ली के जड़ौदा, हरदेव नगर में अब जो ड्रेनेज का पानी है, नालों का गंदा पानी है, वो आ गया है और जिसकी वजह से लोगों की का जो रोज़ रोज़मर्रा का जीवन है वो मुश्किल है। सड़क पर पानी भर जाने के कारण साफ पानी की यहाँ पे काफ़ी मुश्किल हो रही है। यमुना में पानी कम हो रहा है कुछ तो, लेकिन इस इलाके में जो गंदा पानी है वो अभी भी भरा हुआ है।
झड़ौदा का हरदेव नगर, यमुना का पानी लोगों के घरों में नाले का पानी बनकर बह रहा है। पिछले तीन चार दिनों से गंदा पानी आ रहा है, लेकिन खबर लेने वाला कोई नहीं है।
ये आपके घर में कब से पानी घुसा है?
इसमें चार दिन हो गए सर, मजदूरी करते हैं, लकड़ी भी नहीं ला पा रहे हम तो बाहर से अंदर चल के देख सकते हैं आप लोग, हमारी हकीकत देख सकते हैं। मांग मांग के खा रहे हैं हम, बेलदारी का काम करते हैं।
पानी वानी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है?
कुछ भी नहीं है, चल के देख लो आप, सामने खड़े तो हो।
आज चार दिन हो गए हैं सर, चार दिन गटर के पानी बैक मारना शुरू हो गया है और पीछे इसकी निरंकारी ग्राउंड है, उसका पानी फ्लो हो ही जा रहा है, उसका फ्लो होके सारा पानी यहाँ आ ही जा रहा है और उससे क्या हो रहा है, सारा गटर बैक होते जा रहे हैं। आज पाँच दिन हो गए, मेरी गाड़ी आधी डूब गई है, हमारी पार्किंग में पानी आ चुका है, मेरी क्या सभी के घरों में पानी में पार्किंग में पानी आ चुका है।
गंदा पानी गलियों और घरों में आ जाने से बीमारियों का खतरा बढ़ गया है। कुछ लोगों के घरों में सांप भी आ रहे हैं।
ये कब से पानी आपके घर के सामने भरा हुआ है?
ये पांचवा दिन है आज।
पांचवा दिन है।
हाँ, इतनी गंदगी है, इतने स्नेक है, बाहर भी नहीं निकल सकते, ना कोई दूध ना पानी, राशन पानी इतना तो है नहीं जो अंदर ही भर के रखा हुआ, स्टोर थोड़ा किया हुआ है।
तो ये नाले का पानी पूरा आ रहा है आपके यहाँ घरों पे?
नाले का है, ना, ना निकासी है, कोई कोई आता भी नहीं है इधर देखने।
क्या समस्याएं आ रही हैं?
समस्या यही है, बदबू बहुत उठ रही है यहाँ पर, मच्छर बहुत है यहाँ पर, रहना मुश्किल हो गया है।
पानी की व्यवस्था नहीं है यहाँ पर, पीने का पानी की व्यवस्था नहीं है, पानी नहीं मिल रहा, खाने पीने की सुविधा का असुविधा हो रही है हम लोगों को, बहुत परेशानी हो रही है जी।
आपके घर में भी पानी घुस गया है?
पानी घुस गया और सब परेशान, सारी रात नहीं सोए, सामान भी खत्म हो रहा है।
सारा नाले का पानी आ रहा है, सारा दूषित पानी आ रहा है, प्रदूषित हो रहा है, प्रदूषित
नाले का पानी, सांप निकलने, पूरी रात हो गई जगते जगते।
अच्छा, अभी आप लोग कहाँ जा रहे हैं?
रिश्तेदारों के जा रहे हैं।
बावजूद इसके अभी तक प्रशासन यहाँ के लोगों की परेशानियों को दूर करने के लिए कोई कदम नहीं उठा रहा है।
समस्या पानी की भी है, पानी बंद है इस समय, पानी नहीं आ रहा दो दिन से। और दूसरी बात है, यहाँ से बाहर भी मार्केट दूर है, आदमी सामान लेने कैसे जाए, पानी पाँच पाँच फुट गहरा भरा पड़ा, और पानी का आवागमन बिल्कुल वहाँ से ठप है, और आदमी वहाँ से निकल नहीं सकता, इतनी बुरी कंडीशन में है। प्रशासन ने यहाँ पे आके देखा भी नहीं है, ना कोई आया ना कोई गया, ना किसी ने किसी के घर में यहाँ आके पूछा, लोगों के घर में सांप घुस रहे हैं नीचे के मकानों में, बहुत बुरी हालत है।
हरदेव नगर में पिछले तीन दिनों से लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ नालों का पानी बहने की वजह से लोगों के घरों में साफ़ पानी आना बंद हो गया है। वहीं कुछ लोगों को खाने की भी समस्याएं हो रही हैं। लोगों का कहना है कि इस गंदे पानी की वजह से उन्हें कई तरह की बीमारियां भी हैं। कुछ लोग यहाँ अभी टेम्परली घर छोड़कर जा रहे हैं। वहीं लोगों का कहना है कि प्रशासन और एमसीडी इस पूरे इलाके पर ध्यान नहीं दे रहा है। मैं अश्विनी कुमार सिंह, NDTV India के लिए।
महाराष्ट्र में एक किसान दंपति को टमाटर ने देखते देखते करोड़पति बना दिया है। पुणे की जुन्नर तहसील में एक किसान दंपति ने इसी साल अप्रैल में 12 एकड़ में टमाटर की फसल लगाई थी और ईश्वर गायकर और उनकी पत्नी गायत्री गायकर ने टमाटर के तकरीबन साठ हजार पौधे रोपे। इनकी फसल अच्छी हुई और देश में कई इलाकों में बाढ़, पानी और कई और वजहों से टमाटर की काफी कमी पड़ गई और टमाटर के दाम आसमान छूने लग गए। तो अब पंद्रह हजार क्रेट टमाटर बेचकर इन्होंने दो करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की है। छह से सात हजार क्रेट टमाटर अभी भी इनके खेतों में बाकी हैं।